Hey guys, let's cook with Suchita channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको मिक्स फ्रूट जैम बता रही हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी करिएगा। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मैं नई वीडियो डालूँ, उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आइए देखिए कैसे बनेगा। इसके लिए मैं दो संतरा, तीन चीकू, एक पाव अंगूर, आधा मैं पपीता ली हूँ, दो सेब ली हूँ, तीन केला ली हूँ। इन सब फलों के छिलके निकाल देने हैं और बीज निकाल देने हैं और सबको मैं छोटा छोटा काट ली हूँ और अंगूर को मैं खड़ा रखी हूँ क्योंकि इसमें बीज नहीं है और संतरे का मैं जूस निकाल ली हूँ। सबको एक मिक्सर जार में डाल दे रही हूँ और एक पल्प बना लूँगी। पहले मैं सेब डाली हूँ और केला डाली हूँ और चीकू डाल रही हूँ। ये पेस्ट बन गया है। अब मैं इसे निकाल लूँगी एक पैन में। फिर से मैं पपीता डाल रही हूँ मिक्सर जार में और अंगूर डाल दे रही हूँ। अंगूर मैं नहीं काटी हूँ क्योंकि ईज़िली ये पल्प बन जाएगा मिक्सर जार में। ये पल्प बन चुका है, देखिए। इसे भी मैं पैन में खाली कर दे रही हूँ। ये सब खाली हो चुका है। अब मैं एक कढ़ाई ली हूँ, उसमें ये पलट दे रही हूँ क्योंकि ये छोटा पड़ गया पैन। ये कम से कम डेढ़ किलो से ऊपर है पल्प। अब मैं इसमें संतरे का जो जूस निकाल के रखी थी, उसे डाल दे रही हूँ। अगर आप बीजा वाला फल लेंगे तो आपको पल्प बना के इसे छानना पड़ेगा छन्नी से, जैसे अनार वगैरह। सीड अच्छा नहीं लगता है इसमें, इसीलिए इसे छन्नी से छानना पड़ेगा क्योंकि मैं तो सीड निकाल चुकी थी और छिलका निकाल के मैं इसमें बनाई थी। अब मैं इसमें एक किलो चीनी डाल रही हूँ। इन सबको मैं मिक्स कर ले रही हूँ।
इसे मैं पका रही हूँ। ये जब गाढ़ा होने लगता है तो छींटा पड़ने लगता है हाथों पे, इसीलिए बहुत संभाल के करिएगा। इसे एक ढक्कन से आधा ढक के पकाइएगा। गाढ़ा होने के बाद इसे लगातार चलाना है, नहीं तो ये जल जाएगा नीचे से। इसको संभाल के चलाइएगा, नहीं तो हाथ जल सकता है। देखिए गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। अब मैं नींबू का रस डाल दे रही हूँ। मैं दो नींबू का रस डाल रही हूँ इसमें और इसे भी मिला दे रही हूँ इसमें। आप एप्पल ज़रूर डालिएगा, क्योंकि एप्पल जो है जमाने का काम करता है जैम को। अब मैं इसमें फूड कलर डाल रही हूँ, हाफ़ टी स्पून। मैं रेड फ़ूड कलर डाली हूँ, सबको मिला दे रही हूँ। ये गाढ़ा हो चुका है, देखिए काफ़ी अच्छा गाढ़ा हो चुका है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। आधा से भी ज़्यादा कम हो गया है ये, एकदम साइड छोड़ रहा है इसका। ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा। अब इसी समय मैं बंद कर दे रही हूँ इसे। अब मैं इस प्रिजर्व करने के लिए मैं इसमें सोडियम बेंजोइट डाल रही हूँ। किसी भी केमिस्ट की दुकान में ये मिल जाता है। मैं इसमें वन टीस्पून सोडियम बेंजोइट डाल रही हूँ और गर्म पानी डाल के इसे मिक्स करके इसमें डाल रही हूँ। ये प्रिजर्वेटिव का काम करेगा। आप अगर नहीं डालना चाहे तो नहीं डाल सकते हैं, अगर डालना चाहे तो डाल सकते हैं। ये कोई भी केमिस्ट की दुकान में मिल जाएगा आपको। ये कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता इससे। इसे गर्म में ही मिक्स करें। अब मैं जैम को जिस बर्तन में निकालूंगी उसे स्टेरलाइज़ कर ले रही हूँ। आइए देखिए आप कैसे होगा स्टेरलाइज। ये बॉइलिंग वाटर में बर्तन को डालना है और इसे थोड़ा देर तक बॉईल करके निकाल लेना है और फिर पोंछ करके इसमें मैं जैम को खाली करूँगी। देखिए मैं जैम निकाल रही हूँ। जैम काफ़ी अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा बना है हमारा जैम। आइए मैं आपको ब्रेड में भी स्प्रेड करके दिखा दे रही हूँ कि बच्चे बड़ों सबको बहुत पसंद आते हैं।
ये काफ़ी हेल्दी रहता है घर में बनाने से। आप अपने सामने ही पता रहता है कि क्या, कौन से फ्रूट से बना रहे हैं हम। मार्केट का तो कुछ पता भी नहीं रहता है कि क्या फ्रूट है, क्या नहीं है, रियल है कि नहीं। ये काफ़ी हेल्दी रहता है बच्चों के लिए, रोटियों में भी हम लोग लगा के दे सकते हैं, बच्चे बहुत मांग मांग के खाएंगे। ये देखिए स्प्रेड हो चुका है ब्रेड में, काफ़ी अच्छी तरीके से स्प्रेड हो चुका है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। Thank you.